ओम शांति। हम सुन रहे हैं सुनी अनसुनी कहानियों का ये सफर, जिसमें आदरणीय हृदय पुष्पा दादी जी अपने आंखों देखा यज्ञ इतिहास के वो कुछ पन्ने, कुछ वो पल, कुछ बीते हुए वो अनमोल क्षण हमारे साथ शेयर कर रही हैं, जिसमें दादी बता रही हैं कि जब मैं बैंगलोर सेवा पर थी और बाबा का पत्र आया, मम्मा आ रही हैं बैंगलोर में सेवार्थ, तो बस दादी को दिन रात यही संकल्प था, मम्मा को कहाँ ठहराया जाए, कहाँ ये छोटी सी कोठरी और कहाँ मातेश्वरी जगत अम्बा। रात भर नींद नहीं आई, योग में बैठी बाबा कुछ युक्ति टच कराए और मम्मा का स्वागत बैंगलोर में बहुत अच्छे से हो। सोचने ही लगी थी कि वो यज्ञ माता जिनको सभी प्यार से यज्ञ निवासी मम्मा कहा करते थे, वो बैंगलोर की धरती पर आ रही हैं, तो मैं उनका स्वागत कैसे करूं। अचानक ही दादी को प्रेरणा मिली कि तुम ज्वेलरी स्ट्रीट है वहां पर जाओ, और उसी अनुसार दादी जब वहां पर गई तो वहां एक मकान था, बहुत ही बड़ा आलीशान सुंदर मकान बना रखा था। उस मकान मालिक को भी जैसे कुछ टचिंग बाबा ने खुद ही करा दी थी, तो उसको ऐसी प्रेरणा मिली जब दादी जी जाकर उनसे मिली और उनको बोला अपनी प्रेरणा के अनुसार कि ये घर मुझे कुछ समय के लिए चाहिए होगा आपका, हमारी मातेश्वरी जगत अम्बा जी आ रही हैं। और चांसली ऐसा भी हुआ, क्योंकि नियति को पता है, भगवान को पता है, वो भाई भी जगत अम्बा का बहुत बड़ा पुजारी था। जब उसे मालूम पड़ा कि चैतन्य जगत अम्बा आ रही हैं तो उसने खुशी खुशी अपना घर दे दिया सेवा के लिए, जब तक चाहिए आप इस घर में रहिए। इतना ही साथ में गाड़ी की चाबी भी पकड़ा दी। बाबा ने निमंत्रण पत्र का सैंपल भी भेजा था कि माँ आ रही है, मम्मा आ रही है बच्चों की, जगत अम्बा का सबको परिचय मिले, इसलिए आप कार्ड्स भी छपवा कर सब जगह सेवा करो। अब बाबा ने सैंपल तो भेजा, लेकिन वो कार्ड भी छपाने का काम तो करना था। लेकिन साथ साथ बाबा ने जैसे उनको भी टचिंग दे दी थी, छपाई के काम के लिए बाबा ने जिसको टचिंग दी, जैसे वो कमर्शियल स्ट्रीट में एक प्रेस थी बहुत बड़ी, जहां पर छपाई का कार्य होता था, उसमें जाने के लिए बाबा जैसे मुझे प्रेरणा दे रहे थे। बाबा की टचिंग प्रेरणा मिलते ही मैं जब उस प्रेस में गई तो वो प्रेस का मालिक भी जगत अम्बा का बहुत बड़ा भक्त निकला। उसने खुशी खुशी से कहा, ये सारे कार्ड मैं छापूंगा, आप मुझे इसकी सेवा दे दीजिए। इन सब खर्चों के लिए कोई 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 भी हर कर्म में अलग अलग से निमित्त बन गया, मेरा कोई भी एक पाई का भी खर्चा नहीं लगा।
बाबा ने ऐसे ही दादी का नेचुरल है मन में संकल्प था कि बहुत भव्य स्वागत होना चाहिए, तो कौन पुष्प कौन मालाएं डालेगा, ऐसे संकल्प ही चल रहा था। लेकिन बाबा ने एक माली को भी टचिंग दिलवा दी थी। वो माली को ऐसी प्रेरणा आई, वो फूलों का हार लेकर आकर गया और कहा, मैंने सुना है कहीं कार्ड में छपे हुए हैं, आपके यहाँ कोई मातेश्वरी जगत अम्बा जी आ रही हैं, तो मेरी तरफ से ये फूलों का हार चढ़ा दीजिए। और एक नहीं बहुत सारे फूलों के हार देकर गए। तो स्वागत के लिए जैसे मान लीजिए करण करावन हार ने सारी तैयारियां आप ही करवा दी थी। जब मम्मा को स्टेशन से लेने गए और स्वागत करते हुए उनको ज्वेलरी स्ट्रीट में लेकर आए, जहां उस वो बड़ा मकान था, और मम्मा का गला मालाओं से एकदम जैसे भर गया था, इतनी मालाएं उनके ऊपर चढ़ाई उनके स्वागत में। जगत अम्बा को जैसे ऐसा लग रहा था प्रकृति भी दासी हो गई हो, सारे पुष्प जैसे अर्पित हो गए हों। मौसम भी इतना सुंदर सुहावना, जैसे वो भी स्वागत कर रहा है हर्षोल्लास से। मकान मालिक ने मम्मा के सामने फल रखे और कहा, मैं तो आपका पुजारी हूँ, मैं आज तक आपको मूर्ति रूप में पूजता था, आज आप चैतन्य आई हो, आप ये स्वीकार करिए। मेरी गाड़ी भी आपकी सेवा में प्रयोग करिएगा, मेरी ग्लास की फैक्ट्री है बहुत बड़ी, मैं उसका मालिक हूँ, आप वहां भी चरण रखिएगा। लेकिन मम्मा ने कुछ देर तो उस आत्मा को संपन्न किया। जैसी भावना होती है भक्तों की, उतनी उसको प्रेरणा के आधार पर जो भी मम्मा ने दिलाना था वो अनुभव पूर्ण रूप से प्राप्त कराया। लेकिन मम्मा वहां रही नहीं। मम्मा ने कहा, मुझे ये महल में नहीं रहना, आप मुझे, हृदय पुष्पा दादी जी को बोला, आप मुझे वहां लेके चलो जहां आप सेवा के लिए रहती हो। तो दादी को अंदर से बड़ा संकल्प आया कि वो तो छोटा सा कमरा है और एक छोटे से कमरे में मैं रहती हूँ, वहां दादी कहाँ रहेंगी, मतलब दादी रह रही हैं, वही कभी पलंग बिछाती हैं हटाती हैं, ऐसा है, तो मम्मा कहाँ रह सकेंगी। लेकिन मम्मा ने कहा वही बाबा के द्वारा खुला हुआ सेवा स्थान है, आप मुझे वहीं लेकर चलो। तो दादी मम्मा की आज्ञा पर मम्मा को सेवा केंद्र पर लाई। सेवा स्थान बहुत छोटा था, दादी को संकोच भी हो रहा था, लेकिन दादी ने अपनी चारपाई पर मम्मा को आराम करने के लिए दिया। मम्मा ने आराम किया, फिर सेवा पर चली गई। मम्मा ने कहा कि बाबा ने आपके लिए मुझे एक संदेश भेजा है दादी के लिए। दादी ने कहा बाबा ने मेरे लिए संदेश भेजा, बताइए मम्मा ऐसा क्या संदेश है। तो मम्मा ने कहा, बाबा बोले कि अगर बच्ची को यहाँ पर किसी प्रकार की कोई तकलीफ है तो आप जा रही हो ना बेंगलोर, उसको वहां से वापस ले आना।
क्या जरूरत है एक छोटे से कमरे में जैसे तैसे एडजस्ट करने की, बाबा के घर में आकर रहे, कोई बात नहीं। ये सुनकर दादी को अंदर से आया और दादी ने एकदम मम्मा को रिप्लाई करते हुए बोला, मम्मा मैं युद्ध के मैदान में आई हूँ और युद्ध के मैदान से बिना युद्ध पूरा हुए अगर कोई बीच से चला जाता है तो उसको महावीर नहीं कहा जाता, उसको कायर सिपाही कहा जाता है। इसी तरह मैं भी सेवा क्षेत्र के लिए युद्ध मैदान पर आई हूँ। इस युद्ध के मैदान से कैसे भी मुझे सर्दी गर्मी किसी भी प्रकार के पदार्थों की कमी का भी अगर सामना करना पड़ता है, मैं बीच से नहीं भागूंगी। मुझे किसने भेजा है? स्वयं सर्वशक्तिवान ने भेजा है, कुछ तो मेरे अंदर देखकर भेजा होगा। भले मुझे यहाँ पर मरना जीना भी पड़ जाए, लेकिन मैं बाबा की सेवा में ही रहूंगी, एक बल एक भरोसे पर ही रहूंगी। इस प्रकार कुछ दिन सेवा करके मम्मा तो वापस चली गई, लेकिन मैं सेवा पर वहीं रही। मम्मा के इतने बढ़िया स्वागत का मुझे कभी सपने में भी ख्याल नहीं था। दादी कह रही, मैंने सोचा भी नहीं था कि मैं इतना कुछ अरेंज कर दूंगी। करण करावनहार मुझ आत्मा को इतने अच्छे स्वागत के लिए निमित्त बना देंगे। और देखिए आज वही स्थान है जहां पर बाबा का सेवा केंद्र बहुत अच्छा भव्य बन गया है और आज तक भी उसी सेवा केंद्र पर जहां मम्मा आकर गए थे वहां पर ही सेवाएं चल रही हैं, जहां अनेक आत्माएं आकर लाभ लेती हैं। उस चौक का नाम, जो सर्कल का नाम था, सरकार ने जगत अम्बा सरस्वती सर्कल नाम रख दिया। अगर आप पहले कभी उस सर्कल का नाम पढ़ेंगे हिस्ट्री आदि में तो उसका नाम क्वार्टर सर्कल था, लेकिन जब से ममा होकर गई तो उनका जगत अम्बा सरस्वती सर्कल नाम पड़ गया। दादी अपने अनुभवों में बड़ी अच्छी बात एक और बता रही हैं कि कैसे बाबा कुछ ना आते हुए भी हम आत्माओं से कुछ ऐसी सेवा करा लेते थे जो अद्भुत होती थी। एक बार की बात सुना रही हैं कि एक बार सेवा केंद्र पर एक व्यक्ति आया था और जैसे ही वो मेरे से मिलने लगा तो मिलते ही उसने मुझसे एक प्रश्न कहा कि I want peace of mind. जब ये शब्द उसने मुझसे अंग्रेजी में बोला तो दादी कहती मुझे तो कुछ पता ही नहीं था। आई का मतलब क्या होता है मुझे नहीं माना, वांट का मतलब क्या होता है मुझे नहीं मालूम, पीस मतलब क्या होता है, माइंड मतलब क्या होता है, मुझे कुछ इंग्लिश का अक्षर नहीं आता था। एक सेकंड के लिए तो मैं एकदम ऐसी फंक हो गई थी कि ये क्या पूछ रहा है, मैं इसको क्या ला कर दूं। लेकिन मन से जैसे मनोबल हमें भगवान ने मनसा सेवा करने की जो शक्ति दी थी, मैं थोड़ी देर तक उसको साक्षी होकर दृष्टि देती रही और अंदर ही अंदर मैं बाबा से बात करती रही, बाबा आपने मुझे यहाँ सेवा के लिए भेजा है, अब इस आत्मा को क्या चाहिए मेरी समझ से तो परे है, क्योंकि मुझे ये लैंग्वेज नहीं आती है।
लेकिन हाँ बाबा आप मुझे सहयोग दो, क्योंकि मेरी इज्जत तो आपके पास है। अब आपको रक्षा करनी है, इस आत्मा को जो चाहिए मुझ निमित्त इस मुख के द्वारा आपको जो दिलवाना है बुलवाना है वो दिलवा दीजिए। बस ये संकल्प करके दादी कहती मैं दो मिनट योग में बैठ गई, उसी घड़ी मेरे मुख से बाबा ने ऐसे अंग्रेजी के शब्द निकलवाए जो साप्ताहिक कोर्स मैंने उस भाई को पूरा सेवन डेज का इंग्लिश में कराया। और वो भाई इतना पक्का बच्चा बाबा का बन गया जो शुरू शुरू में उसको बैंगलोर का अंग्रेजी भाई कह के ही बुलाते थे। देखिए करण करावनहार परमात्मा मुझ आत्मा से या हरेक आत्मा से दादी बता रही हैं अपने अनुभवों से, ऐसे ऐसे कार्य कला करा लेते हैं जो हमारे अंदर सुषुप्त रूप से कोई वो कला होती भी नहीं है, तब भी बाबा करा लेते हैं। एक बार की बात बाबा बता रहे हैं कि हम बच्चे सेवा के लिए गए थे और हमें सेवा की प्लानिंग कर रहे थे। जब हमने सेवा की प्लानिंग करी तो हमें मन में आया कि क्यों ना हम कुछ नई सेवा करें, बैंगलोर के मैसूर के राजा हैं, इनकी सेवा होनी चाहिए। लेकिन आप देखिए भगवान वाच कितने सत्य होते हैं। वो दादी अपना अनुभव बता रही हैं। इसका इतना सुंदर अनुभव जो समय समय पर हर आत्मा अपने से लगाती है तो मालूम पड़ता है। दादी बता रहे हैं एक बार बैंगलोर के कुछ भाई बहन थे जिन्होंने मैसूर के राजा को ईश्वरीय संदेश हम देकर आए, इसकी योजना तैयार करी। और दादी उस समय मधुबन आई हुई थी बाबा से मिलने के लिए, तो मधुबन से इस बारे में बातचीत करी, क्योंकि जो भी हम कोई कार्य करते हैं तो बाबा को जरूर बताते थे, जो भी यज्ञ में बड़े होते हैं। बाबा नहीं तो बाद में दादियां मुख्य प्रशासिका बनी, उनको बताया। तो दादी अपना अनुभव बता रही हैं, मैंने बाबा को बोला बाबा भाई बहन कुछ राजा से मिलकर उनको परमात्मा संदेश ईश्वरीय संदेश देने की बात कर रहे हैं, तो हम ऐसे जाना चाह रहे हैं। तो बाबा ने एक सेकंड में ही कहा, बच्चे राजा तुम्हें नहीं मिलने वाला, मिलेगा ही नहीं। अब बाबा ने ऐसे बोला, लेकिन यहाँ तो तैयारी हो चुकी थी, कार्ड छप गए थे, जाकर मिलने के लिए अपॉइंटमेंट टाइम ले लिया गया था। अब भाई बहनों ने बोला कि दादी अब आप क्यों मना कर रहे हो लास्ट मोमेंट पर, चल के देख लेते हैं, मिल ही जाएगा शायद, बाबा तो वहां बैठे हैं, बाबा को क्या मालूम। ऐसा शब्द भाई बहनों ने जब बोला तो दादी ने कहा ठीक है, जैसा आपको ठीक लगे। फिर बोला देख लो तुम्हारी मर्जी है, जाना चाहते हो तो तुम चले जाओ। अब बच्चे की दिल थी जाने की, भाई बहनों ने तैयारी कर ली थी, मिलने का टाइम ले लिया था। तो बाबा ने भी बच्चे की दिल रखते हुए दादी को कुछ लिटरेचर दिया, टोली दी, सब कुछ देकर भेजा।
परंतु देखिए भगवान वाच कितने सार्थक होते हैं। वहां जाते ही अखबारों में खबर छप गई कि राजा की जो माँ थी वो मृत्यु को प्राप्त कर चुकी हैं, इसलिए कुछ दिनों तक राजा शोक में रहेंगे, किसी से भी बात नहीं करेंगे। तो देखिए बाबा ने पहले ही कह दिया था आप जा रहे हो लेकिन राजा तुम्हें नहीं मिलेगा। सोचिए भगवान वाच कैसे सच साबित हुआ। फिर बाबा ने कुछ समय के बाद, कुछ महीनों का अंतराल हो गया था, उसके बाद राजा की सेवा का कार्यक्रम खुद बना कर दिया कि बच्ची ये समय बहुत अच्छा है, इस समय पर तुम जाओ और जाकर उस आत्मा की सेवा करो। और सच में ही बाबा के कहे अनुसार जिस दिन बाबा ने बोला जाने को, हमने उस दिन पूरा लिटरेचर तैयार किया, टोली आदि तैयार करी, कुछ भाई बहनों का ग्रुप तैयार किया और हम वहां गए। सच में ही राजा ने हमारा इतना खूब स्वागत किया और दादी ने बाबा के द्वारा दिया हुआ झाड़ का चित्र, त्रिमूर्ति का चित्र, वो सब सौगात के रूप में टोली आदि जब भेजा कि प्यारे बाबा ने आपको ईश्वरीय निमंत्रण के लिए भी बुलाया है और ये सब सौगात दी है, तो राजा ने भी बदले में एक शॉल भेजी जिसमें गोल्डन तारे जड़ी हुई थी। ऐसी शॉल देकर कहा हमारी तरफ से आप बाबा को भी ये भेंट कीजिएगा। इस प्रकार बाबा कैसे त्रिकालदर्शी बनकर सेवा कराते थे और बाबा का कहा शब्द कब सार्थक हो जाएगा मनुष्य बुद्धि उस बात को नहीं समझ पाती थी। इतनी गहराई से बाबा हर एक बच्चे को सेवा का स्थान, समय, स्थिति सब तैयार करके फिर जाने के लिए प्रेरणा देते थे। एक बार की बात बता रहे हैं कि ब्रह्मा बाबा के शरीर छोड़ने से एक वर्ष पहले दादी के जो लौकिक माता पिता थे उन्होंने भी शरीर छोड़ा। और वो क्या रूप बना, क्योंकि पिताजी ने यज्ञ में अपना संपूर्ण समर्पण कर दिया था, इसलिए अंत में भी जब वो शरीर छोड़ रहे थे उनको त्रिमूर्ति का साक्षात्कार हुआ, जैसे ब्रह्मा विष्णु शंकर तीनों स्वरूप में खड़े हैं मेरे सम्मुख। और जाते जाते अंतिम समय, अंतिम श्वास में जैसे कुछ मैसेज देना हो तो वो दृश्य बता रहे थे कि मैं जा रहा हूँ, मेरा बुढ़ापा खत्म हो रहा है, मुझे पुष्पक विमान में ले जाया जा रहा है, मुझे ले जाने के लिए त्रिमूर्ति स्वयं आए हैं, इसलिए आप सभी कोई भी मेरे जाने के बाद रोना मत। ये हृदय पुष्पा दादी जी के पिताजी के शब्द थे जब अंतिम श्वास वो छोड़ रहे थे। ये बात उन्नीस सौ अड़सठ की है और ठीक एक वर्ष के बाद उन्नीस सौ उनहत्तर में प्यारे बाबा भी अव्यक्त हो गए।
जब बाबा अव्यक्त हुए तब मैं नेहरू नगर में रहा करती थी, बैंगलोर के ही नेहरू नगर में रहती थी। लेकिन जैसे कुछ चार पांच दिन पहले से ही दादी बता रही हैं, मेरा मन बहुत डामाडोल होता रहता था। मुझे ऐसा अनुभव होता था, मेरा मैं भले तन से वहां हूँ लेकिन मन से ऐसा अनुभव होता था कि बाबा मुझे बुला रहे हैं, बच्ची मेरे पास आ जाओ, ऐसा आवाज सुनाई देती थी। रात को दो दो बजे उठकर मैं योग में बैठ जाती थी। कभी मेरी साथी बहनें जो हृदय पुष्पा दादी जी के साथ सेवाओं में थी, तो साथी बहनें उठकर पूछती थी, क्या हो गया दादी, आप क्यों उठकर बैठ गई? तो दादी अपना अनुभव बोलती थी कि मुझे बाबा बुला रहे हैं। तो वो बहनें कभी-कभी सुनकर हंसी में भी इस बात को टाल देती थी, कहती थी क्या आपने शरीर छोड़ना है क्या, भगवान बुला रहा है, कोई कहेगा तो भगवान तो ऊपर वाला है। तो वो कह भी देती थी, अच्छा क्या आप जाने वाली हो क्या, आपको जो बुला रहा है। और देखिए उस दिन इतवार का दिन था, दादी ने सेवा केंद्र पर भाई बहनों की योग तपस्या भट्टी रखी हुई थी। और जैसे ही दादी भोग लगाने के लिए बैठी तो उस भोग में ही भोग लगाते लगाते काफी अश्रुधारा लगातार दादी जी के बह रही थी। अंदर से जैसे बहुत दुख प्रतीत हो रहा था, पता नहीं क्यों हो रहा था। योग लगाने पर भी जैसे योग लग नहीं रहा था, दुख की महसूसता आ रही थी। फिर दादी वहां से उठकर भोग आदि का कार्यक्रम पूरा हुआ तो दादी कमरे में गई और कमरे में जाकर खूब रोई, खूब रोई, जैसे मन भारी होता है वैसे वाला रोना, कोई दुख वाला नहीं। फिर उनको महसूस हुआ जैसे अव्यक्त रूप में, क्योंकि साकार में तो ब्रह्मा बाप माउंट आबू में थे, लेकिन जैसे वही फिजिक वही रूप, लेकिन एक लाइट का आकार का ब्रह्मा बाप का स्वरूप अव्यक्त बाप दादा के रूप में मेरे सम्मुख आए। मेरे सिर पर हाथ रख कर हाथ ऐसे सहलाते हुए बोले, बच्ची तुम रोती क्यों हो? तुम जब पहली बार आई थी तो देखो रोती आई थी, लेकिन बाबा ने तुमको कितना हंसाया था, हंसी थी ना, अभी वैसे ही हंस कर दिखाओ। तो देखो बाबा के कहते ही सच में उनके चेहरे पर वो हंसी आ गई। और दादी को जैसे बाबा बोल रहे हैं, बच्ची बाबा अव्यक्त रूप में सदा आपके साथ हैं। ऐसे अव्यक्त बाप दादा की मीठी प्यारी दृष्टि लेते लेते दादी कह रही मेरे चेहरे पर कैसे दुख गायब हो गया और हंसी की लहर छा गई। और फिर कुछ देर में ही आबू से फोन आया और फोन आने पर फोन पर क्या मैसेज मिलता है, प्रजापिता ब्रह्मा अव्यक्त हो गए हैं। जब उनके अव्यक्त होने की सूचना मिली तो सिर्फ अव्यक्त होने की बात नहीं बोली, साथ में दो लाइनें और सुनाई गई कि जो कुछ होता है ड्रामा अनुसार होता है, इसलिए हम ब्रह्मा वत्सों को ड्रामा पर निश्चय रखना चाहिए। बस और फोन पर मुझे आबू आने की सूचना मिली। जैसे ही मुझे आबू आने के लिए कहा गया सो मैं तुरंत ही आबू के लिए निकल गई। ड्रामा की भावी को समझ अपने आप को मैंने संतुष्ट कर लिया, क्योंकि कुछ देर पहले ही बाबा हम बच्चों को जैसे अंदर से परिपक्व बनाकर मुझ आत्मा को गए थे। दादी बता रही हैं कि एक दिन ऐसे ही जब मैं वहां से वापस आई थी तो एक ऐसा दृश्य सामने आया जो सच में अद्भुत था। करण करावनहार अव्यक्त रूप से भी कैसे कोई कार्य कराता है, ये सुनने लायक बात थी जो हम अगले एपिसोड में सुनेंगे। ओम शांति।